हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि moto flip phone में आप लोग डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ को कैसे वापस ला सकते हो। अगर आपके पास एक moto flip phone है और इस फ़ोन में जो है आप लोगों ने कुछ फ़ोटोज़ को डिलीट कर दिया था, तो उन डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ को जो है आप लोगों को फिर से वापस अपने गैलरी में या फाइल मैनेजर में लाना है, तो कैसे आप लोग जो है डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ को फिर से आप लोग अपने गैलरी में या फाइल मैनेजर में ला सकते हो गाइस। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ को वापस लाने के लिए आपको सबसे पहले जो है गैलरी को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर फ़ोटोज़ एंड फोल्डर्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आप लोगों को। तो यहाँ पर अगर आप लोग इस फोल्डर्स के ऑप्शन में आएंगे, देख सकते हैं फोल्डर्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक बिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इस बिन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर आप लोगों को डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ वीडियोस सब देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से आप लोग उनको क्लिक करके जो रिकवर कर सकते हो। तो मैं दिखा देता हूँ गाइस। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए वीडियो को डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद अगर मैं बिन पे क्लिक करूँगा तो देख सकते हैं डिलीट किया हुआ वीडियो यहाँ पर देखने को मिल गया है। तो इस पर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे, ऊपर देख सकते हैं रिस्टोर का ऑप्शन है, रिस्टोर पे क्लिक करेंगे, अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये फिर से यहाँ पर वापस आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर से अपने फाइल मैनेजर को ओपन करना है और यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए, अलाउ पे क्लिक कर दीजिए, अलाउ कर दीजिए। और यहाँ पर जो ये थ्री लाइन ऑप्शन होगा ऊपर की लेफ्ट साइड में, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर भी आप लोगों को एक ट्रस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर भी डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ देखने को मिल जाएंगे गाइस। तो यहाँ पर से भी आप लोग सेम उसी प्रोसेस से आप लोग उसको रिकवर कर सकते हो। सिंपली लॉन्ग प्रेस कर दीजिए और रिको-, रिकवर का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक करते आपका वो डिलीट किया हुआ फ़ोटोज़ या वीडियोस वापस आ जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने moto flip phone में डिलीट किए हुए फ़ोटोज़ को वापस ला सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।